नमस्कार और आपका स्वागत है जियो पॉलिटिक्स में। तो रिसेंटली ब्रिटेन का एक न्यूज़ चैनल है gb news, इनके जो एंकर है उन्होंने chandrayaan 3 को लेकर इवन इंडिया को लेकर एक बहुत ही अनयूजुअल स्टेटमेंट दी है। बेसिकली patrick christys जो कि gb news के मोस्ट प्रोबेबली एंकर है, इन्होंने कहा है कि अगर इंडिया कैपेबल है मून के फार साइड पर लैंड करने को, तो हमें भी इंडिया को जो फॉरेन एड देते हैं उसे वापस लेना चाहिए। जी हाँ, इन्होंने इंडिया को जो फॉरेन एड मिलती है ब्रिटेन से उसे बंद करने की नहीं बल्कि इंडिया से उल्टा वो पैसे लेने की बात कर रहे हैं। पहले यहाँ पर आप वो वीडियो देखिए।
I'd like to congratulate India on landing on the dark side of the moon. I would also like to now invite India, politely, to return the £2.3 billion worth of foreign aid money that we sent them between 2016 and 2021. We're also set to give them £57 million next year, but I think the British taxpayer should keep hold of that money, don't you? We should not be giving money to countries with a space programme. As a rule, if you can afford to fire a rocket at the dark side of the moon, you shouldn't be coming to us with your hand out. India has 229 million people living in poverty, according to the United Nations. That's the highest number anywhere in the world. It's also the fifth largest economy and has an annual GDP of around $3.75 trillion. Why are we paying to help poverty-stricken Indians when their own government can't be bothered?
So basically patrick christys का यहाँ पर यह कहना है कि अगर इंडिया मून के फार साइड पर लैंड करने को अफोर्ड कर सकता है, एक स्पेस प्रोग्राम अफोर्ड कर सकता है, तो ब्रिटेन को भी इंडिया को जो एड मिलती है पॉवर्टी हटाने के लिए वो बंद कर देनी चाहिए। इवन उल्टा उस एड के पैसे वापस लेना चाहिए। और ये भी इनडायरेक्टली ऐड किया कि अगर इंडियन गवर्नमेंट अपने स्पेस प्रोग्राम में पैसे खर्च करने को तैयार है बट पॉवर्टी हटाने को तैयार नहीं है, सो ब्रिटेन को भी इंडिया में जो पॉवर्टी है उसे बॉदर करने की जरूरत नहीं है, उसे इंपॉर्टेंस देने की जरूरत नहीं है। ना मैं यहाँ पर आपको पहली बात ये बता दूँ, 2016 से 2021 के बीच यूके ने इंडिया को 2.3 बिलियन पाउंड्स की एड दी है, बट वेयर एल्स यूके ने इंडिया से 45 ट्रिलियन यूएस डॉलर की लूट की है, वो भी 1705 से 1938 तक। और मैं यहाँ पर जो एट्रोसिटीज़ यूके ने इंडियंस पर की है उसे यहाँ पर ऐड नहीं कर रहा हूँ, जिसको लेकर यूके ने जेन्युइनली इंडिया से अपॉलोजी तक नहीं मांगी है। सो अगर यूके अपनी एड देना बंद कर देता है इंडियन को और इवन वो फॉरेन एड के पैसे वापस मांगता है, तो हमें भी वो 45 ट्रिलियन जो लूटे हैं ब्रिटेन ने उसे वापस मांगना चाहिए। और मैं यहाँ पर आपको ये बता दूँ कि मैं सरप्राइज हूँ कि पाकिस्तान ने chandrayaan 3 मिशन को मॉक नहीं किया। हालांकि कुछ हैं जिन्होंने मॉक किया है, जिसके बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखना। बट ये अनएक्सपेक्टेड था कि पाकिस्तान की तरफ से chandrayaan 3 को लेकर एक पॉजिटिव व्यू आएगा, बट यूके की तरफ से अनइवन व्यू देखने को मिलेगा। ना मैं यहाँ आपसे जानना चाहता हूँ कि हमें यूके से एड लेनी चाहिए या नहीं। आप ये रीज़न भी दे सकते हो कि हम अब इतने कैपेबल हो गए हैं कि हमें कोई एड की ज़रूरत नहीं है। दूसरा आप ये भी दे सकते हो कि ब्रिटेन ने जो हमसे पैसे लूटे थे तो वो एक तरह से उनका कर्तव्य बनता है यूके का कि वो इंडिया को वो लूटे हुए पाप, पैसे वापस कर दे। तो खैर अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आगे भी ऐसा ही कंटेंट देखने को मिले। Thanks for watching.